नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इस YouTube channel Technical Bhati पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कंडक्टर लाइसेंस के लिए ऑनलाइन किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। उसके प्रोसेस की कंप्लीट वीडियो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि पूरी जानकारी आप अच्छे से समझ सके। तो चलो दोस्तों, वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। जुड़ना चाहते हो ऐसी जानकारी पाने के लिए इस चैनल से तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी दबाकर ऑल पे क्लिक कर दीजिए। तो चलो आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो स्टार्ट करते हैं। किसी भी सर्च इंजन में सर्च कर दीजिएगा आप परिवहन। उसके बाद जो सबसे ऊपर रिजल्ट आ रहा है होम परिवहन सेवा मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट के, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब परिवहन की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने ओपन होकर आ जाएगी। सिंपली ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक क्लिक करें। उसके बाद ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज पे क्लिक कर दीजिए। अब जिस स्टेट से भी आप अप्लाई करना चाहते हो वो स्टेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद उस स्टेट का ऑफिशियल पेज आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। चाहे आपका कोई सा भी स्टेट है, किसी भी स्टेट से आप कंडक्टर लाइसेंस के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो जो प्रोसेस है वो सेम रहेगा जो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। अब सिंपली यहाँ पे आ रहा है कंडक्टर लाइसेंस, यहाँ से भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे काफी ऑप्शन आपको दिख जाएंगे। जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक करोगे काफी ऑप्शन दिख जाएंगे। New conductor licence, temporary conductor licence, services on conductor licence, online conductor licence test, print conductor licence, regularise provisional conductor licence. तो जैसे न्यू कंडक्टर लाइसेंस आपको बनवाना है तो न्यू कंडक्टर लाइसेंस पे आप क्लिक कर दीजिए और उसके बाद आपको ये प्रोसेस कंप्लीट करने हैं। इन्हीं प्रोसेस को कंप्लीट करने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। कंटिन्यू पे आप क्लिक कर दीजिएगा और उसके बाद ये इस तरीके से पेज आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। इसमें तीन डिटेल्स आपको कंप्लीट करनी है, पर्सनल डिटेल, एड्रेस डिटेल और उसके बाद मेडिकल डिटेल्स। तो पर्सनल डिटेल्स यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा।
यहाँ पे ब्लड ग्रुप सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्या ब्लड ग्रुप है, और अगर ब्लड ग्रुप नहीं पता तो अननोन यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा, मोबाइल नंबर मैंडेटरी है, मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद जो पहचान चिन्ह है वो आप यहाँ पे डाल सकते हो, अदरवाइज इसको ब्लैंक छोड़ दीजिएगा। और उसके बाद यहाँ पे इन डिटेल्स को कंप्लीट करने के बाद एड्रेस डिटेल्स पे क्लिक कीजिएगा और उसके बाद यहाँ पे प्रेजेंट एड्रेस की डिटेल्स डाल दीजिए, स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद सब डिस्ट्रिक्ट यानी तहसील सेलेक्ट कर लीजिएगा और उसके बाद ये एड्रेस की डिटेल्स डाल लीजिएगा, यहाँ पे पिन कोड डाल लीजिएगा। और अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पे कॉपी टू परमानेंट एड्रेस पे क्लिक कीजिएगा, ये ऑटोमेटिक सेम हो जाएगा। अगर प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस अलग अलग है तो प्रेजेंट एड्रेस की डिटेल यहाँ पे डालें, परमानेंट एड्रेस की डिटेल यहाँ पे डालें। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो भी आपका प्रेजेंट एड्रेस जो भी डालोगे वही आपके लाइसेंस में प्रिंट होके आएगा, जो स्मार्ट कार्ड लाइसेंस है वो उसमें वही प्रिंट होके आएगा। उसके बाद इन डिटेल्स को डालने के बाद मेडिकल डिटेल्स पे क्लिक कर दीजिएगा, या यहाँ से भी आप क्लिक कर सकते हो। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ पे इंस्टीट्यूट नेम डालिएगा, जो first aid issuing institute name है वो डालिएगा। यहाँ पे सर्टिफिकेशन नंबर डालिएगा, यहाँ पे प्लेस ऑफ इशूड डालिएगा, कहाँ से इशू हुआ है तो यहाँ और किस डेट में इशू हुआ है वो डेट यहाँ पे डाल दीजिएगा। अगर आपने ये फर्स्ट एड इशूइंग इंस्टीट्यूट जो है फर्स्ट एड सर्टिफिकेट आपने नहीं बनवाया है, अब अगर आपने फर्स्ट एड सर्टिफिकेट नहीं बनवाया है तो इसको बनवा लीजिएगा। और आप लोकेशन भी देख सकते हो कि आपके नियर बाई एरिया में फर्स्ट एड सर्टिफिकेट कहाँ कहाँ पे बनता है। तो इन डिटेल्स को डालने के बाद यहाँ पे आता है इज इट परमानेंट. अगर ये परमानेंट है, परमानेंट एड सर्टिफिकेट आपने बनवाया है तो इस पर क्लिक कीजिए, अगर वो टेम्परेरी है तो नो पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद मेडिकल फिटनेस की डिटेल्स यहाँ पे आप डाल दीजिएगा, मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट आप बनवा लीजिएगा, जो आपके एरिया में गवर्नमेंट डॉक्टर है उनसे बनवा लीजिएगा। इसका फॉर्मेट का मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से फॉर्मेट आपको मिलेगा इसका। किसी भी सर्च इंजन में आप सर्च कर दीजिएगा फार्म वन ए, वन ए वाहन, ये आप सर्च कर दीजिएगा, सबसे ऊपर इसका फॉर्मेट मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। उसके बाद ये इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ पे आपका फोटो लग जाएगा। उसके बाद ये डिटेल्स आपको भरवानी होगी और जो डॉक्टर है उसका साइन और मोहर यहाँ पे हो जाएगा। तो वो जो डॉक्टर है वो इन डिटेल्स को भर देगा, ये यस नो जो भी है तो आपके अकॉर्डिंग वो भर देगा। वो चेक करेंगे। उसके बाद इन डिटेल्स को भरने के बाद यहाँ पे सिग्नेचर और मोहर आ जाएगी उनकी। और उसके बाद यहाँ पे डिटेल्स भर दीजिएगा, फिटनेस सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा, डॉक्टर का नाम डाल दीजिएगा और रजिस्ट्रेशन नंबर ऑफ डॉक्टर का आ, जा, आ जाएगा इसमें, डॉक्टर रजिस्ट्रेशन नंबर। और उसके बाद क्लिनिक नेम एंड प्लेस आ जाएगा और किस डेट में इशू हुआ है तो वो डेट आ जाएगी, किस डेट में वो मेडिकल सर्टिफिकेट इशू हुआ है।
तो ये जो एड सर्टिफिकेट और मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट है आपको आरटीओ भी ले जाना होगा जब वेरिफिकेशन के टाइम। ठीक है, ये डिटेल सब कुछ कंप्लीट करने के बाद सिंपली यहाँ पे डिक्लेरेशन का आ जाता है, तो मैं इसको यूं ही रहने देता हूँ, टिक नहीं करता हूँ इस पर, और उसके बाद सबमिट पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद उसमें आ जाएगा कि क्या आप बिना टिक के प्रोसीड करना चाहते हो ऑर्गन वाले पे, तो हम ओके पे क्लिक कर देंगे। अब आपके सामने इस तरीके से एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट ओपन होके आ जाएगी। यहाँ पे पूरी डिटेल आपको दिख जाएगी, एप्लीकेशन नंबर, नाम, application date, date of birth, blood group, applicant gender, father name. तो ये जो एप्लीकेशन नंबर है इसको आप कहीं पे नोट डाउन कर लीजिएगा, या फिर ये जो एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट है इसका आप प्रिंट निकाल लीजिएगा, या फिर इसको इसका स्क्रीनशॉट खींच लेना या सेव कर लेना। तो प्रिंट एक्नॉलेजमेंट पे क्लिक करके इसका आप प्रिंट निकाल सकते हो या फिर सेव कर सकते हो। इधर आपका यहाँ पे एड्रेस दिख जाएगा। सिक्योरिटी रीजन की वजह से ये डिटेल्स मैंने हाइड कर रखी है, और यहाँ पे लॉक आरटीओ दिख जाएगा, कौन से आरटीओ में आपकी एप्लीकेशन प्रोसीड हो रही है। यहाँ पे डॉक्यूमेंट की बात करें तो डॉक्यूमेंट आपको दिख जाएंगे जो जो आपको अपलोड करने हैं और जिनकी आपको रिक्वायरमेंट होगी आरटीओ में जो डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं सब डिटेल यहाँ पे दिख जाएगी। जैसे current address proof, medical certificate form one A, age proof, first aid certificate, ये आपको अपलोड करने होंगे। तो आगे के प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद ये इस तरीके से आ जाता है। तो इस पेज पे आप नीचे की तरफ आइएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि डॉक्यूमेंट अपलोड करने है, उसके बाद पेमेंट करनी है, फोटो साइन अपलोड करने का ऑप्शन नहीं है। तो इसका मतलब यह है कि आप अभी भी अपना जो एप्लीकेशन है उसको आप निकाल सकते हो। इस पे क्लिक करके एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक जैसे ही आप करोगे तो एक पेज का एक एप्लीकेशन ओपन होकर आ जाएगा, उसमें सारी डिटेल आपकी दिख जाएगी। और राइट टॉप में फोटो लगाने के लिए ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ पे आप फोटो लगा लीजिएगा और नीचे उस फॉर्म पे साइन कर लीजिएगा, वो आपको आरटीओ लेके जाना होगा। नीचे की तरफ आने के बाद ये जो डॉक्यूमेंट अपलोड का है इस पे क्लिक, इस पे क्लिक होके हो रखा है। तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए हम प्रोसीड पे क्लिक कर देते हैं, उसके बाद सबमिट पे क्लिक करते हैं। अब ओके पे क्लिक कर देते हैं। अब इस तरीके से आ जाता है। डॉक्यूमेंट पे आप क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे सेलेक्ट पे। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो आपको डॉक्यूमेंट दिख जाएंगे जो कौन-कौन सा आपको अपलोड करना है। तो इनको आप फटाफट अपलोड कर लीजिएगा, प्रूफ में प्रूफ सेलेक्ट कर लीजिएगा, डॉक्यूमेंट नंबर भी वन टू थ्री आप कुछ भी डाल सकते हो, या जो आ, उस डॉक्यूमेंट में डॉक्यूमेंट नंबर वो भी आप डाल सकते हो। इशूइंग अथॉरिटी डिजिग्नेशन, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इशू किया है या स्टेट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किया है या जो भी है वो आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। शॉर्ट में भी आप डाल सकते हो। किस डेट में इशू हुआ है वो डॉक्यूमेंट, वो डेट डाल दीजिए। उसके बाद चूज फाइल पे क्लिक करके उस फाइल को सेलेक्ट कर लीजिए अपलोड के लिए। इसमें आपको ध्यान रखना है जो भी फाइल आप अपलोड कर रहे हो जेपीजी, जेपीईजी या पीडीएफ फॉर्मेट होना, होना चाहिए और उसका साइज तीन सौ केबी या तीन सौ केबी से कम होना चाहिए। उसके बाद अपलोड पे क्लिक कीजिए करोगे, जैसे ही अपलोड पे आप क्लिक करोगे तीन ऑप्शन आपको दिख जाएंगे।
व्यू, कंफर्म या क्रॉस। व्यू पे क्लिक करके आप देख लीजिए कि आपने सही डॉक्यूमेंट अपलोड किया है, गलत कर, कर दिया है। अगर आपने गलत अपलोड कर दिया है तो इस पे क्लिक करके आप री अपलोड कर सकते हैं। अगर आपने सही डॉक्यूमेंट अपलोड किया तो कंफर्म पे क्लिक कर दीजिए। इसी तरीके से आप सारे डॉक्यूमेंटों को अपलोड कर लीजिएगा और जैसे ही आप सभी डॉक्यूमेंटों को अपलोड कर लोगे यहाँ पे आ जाएगा all documents are uploaded successfully. अब यहाँ पे नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन आपको दिख जाएगा, उस पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद पेमेंट करने के लिए प्रोसीड पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे State Bank of India select कर लीजिए। सिर्फ गेटवे या ट्रेजरी जो भी आपका बैंक है वो आगे आप सेलेक्ट कर सकते हो। ये कैप्चा वर्ड यहाँ पे डालिएगा और उसके बाद पे नाउ पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद इस बॉक्स पे क्लिक करके प्रोसीड फॉर पेमेंट पे क्लिक कीजिए। एसबीआई की नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। अदर बैंक की नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। स्टेट बैंक के डेबिट कार्ड से अगर पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। अदर बैंक के डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। क्रेडिट कार्ड से अगर आप पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। अब जैसे मैं स्टेट बैंक के नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहता हूँ यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे यूजर नेम पासवर्ड डाल के लॉगिन पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे इस तरीके से आपको दिख जाएगा। तो पेमेंट रिसिप्ट निकालने के लिए यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। अगर आपका इस पेज में एग्जिट हो गए हो या एरर आ गया है या पेमेंट पेंडिंग या फेल हो गई है तो उसको वेरीफाई करने का तरीका इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो पेमेंट रिसिप्ट निकालने के लिए यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। अब ये जो सर्कल है इस पे क्लिक करें, ये कैप्चा वर्ड यहाँ पे डाले और प्रिंट रिसिप्ट पर क्लिक कर दीजिए। अब इस तरीके से पेमेंट रिसिप्ट आपके सामने ओपन होके आ जाएगी। इसको सेव करना चाहते हो सेव कर सकते हो, प्रिंट इसका निकालना चाहते हो तो प्रिंट निकाल सकते हो। अब मैं पेमेंट का बता देता हूँ पेमेंट किस तरीके से वेरीफाई कर सकते हैं। फीस पेमेंट, यहाँ पे फीस पेमेंट पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे ई पेमेंट पे क्लिक करके एप्लीकेशन फीस पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डाले, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाले। उसके बाद click here to calculate fees पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा बैक टू बैंक, उस पर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे उसके बाद वेरीफाई होके आपके सामने आ जाएगा। अगर सक्सेसफुल पेमेंट हो जाता है तो यहाँ से पेमेंट रिसिप्ट आप निकाल सकते हो। एप्लीकेशन नंबर डाले, डेट ऑफ बर्थ डाले, एक कैप्चा वर्ड यहाँ पे डाल के गेट डिटेल्स पे क्लिक करके पेमेंट रिसिप्ट निकाल सकते हैं। अब मैं आपको कंप्लीट डॉक्यूमेंट बता देता हूँ कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको आरटीओ ऑफिस लेके जाने होंगे। ये डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं अक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट, एप्लीकेशन फार्म और जो भी डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किए जैसे age proof, current address proof, first aid certificate, medical certificate, वो ओरिजिनल प्लस फोटोकॉपी आपको लेके जाना, पेमेंट रिसिप्ट लेके जानी है और चार या पांच पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लेके जाइएगा। फार्म आप दो तरीके से निकाल सकते हैं, एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करके भी निकाल सकते हैं, अदर्स पे क्लिक करके प्रिंट एप्लीकेशन फार्म्स पे क्लिक करके application number, date of birth डाल के एप्लीकेशन फार्म यहाँ से निकाल सकते हो। एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट इस पे क्लिक करके निकाल सकते हो।
तो अब आप में से कुछ लोगों का ये डाउट हो सकता है कि जैसे हमारे में अपॉइंटमेंट बुक करने का ऑप्शन नहीं आया है तो कब हमको आरटीओ ऑफिस जाना होगा। तो आप किसी भी डेट में आरटीओ ऑफिस जाके डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा सकते हैं। और जिन स्टेट्स में फेसलेस या कॉन्टैक्टलेस सर्विस इनेबल कर दी गई है कंडक्टर लाइसेंस की, और आपकी एप्लीकेशन में जो एप्लीकेशन फॉर्म है जब प्रोसीड कर रहे हो वहाँ पे लिख के भी आ रहा है कि in your RTO faceless या contactless service enable you need not to visit RTO office, तो उनको आरटीओ ऑफिस जाने की जरूरत नहीं है, सारा जो प्रोसेस है वो ऑनलाइन हो जाएगा। और अगर पंद्रह दिन के बाद भी आगे आपका एप्लीकेशन स्टेटस के थ्रू जब आप चेक करके देख रहे हो आगे आपकी एप्लीकेशन प्रोसीड नहीं हो रही है, आगे स्टेटस आपका नहीं जा रहा है, तो पंद्रह दिन बाद आप आरटीओ ऑफिस विजिट कीजिएगा कंप्लीट डॉक्यूमेंट के साथ और वहाँ पे बात कीजिएगा इसके रिगार्डिंग। और अगर आपके आरटीओ में फेसलेस या कॉन्टैक्टलेस सर्विस इनेबल नहीं की गई है तो उसका मैंने पूरा प्रोसेस आपको बता ही दिया कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको आरटीओ ऑफिस लेके जाने होंगे। और कंडक्टर लाइसेंस प्रिंट का यहाँ पे भी है, प्रिंट कंडक्टर लाइसेंस पे क्लिक करके आप कंडक्टर लाइसेंस अपना प्रिंट निकाल सकते हैं। Application number, date of birth डाल के सबमिट पे क्लिक करके आप प्रिंट निकाल सकते हो अपने कंडक्टर लाइसेंस का। तो ये दोस्तों पूरा तरीका है। आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आप कंडक्टर लाइसेंस के लिए ऑनलाइन किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, आ, कितने डॉक्यूमेंट की आपको रिक्वायरमेंट है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट है, डॉक्यूमेंट स्टेट सर्टिफिकेट और मेडिकल सर्टिफिकेट आपको किस तरीके से बनवाना होगा, पेमेंट आप ऑनलाइन किस तरीके से कर सकते हैं, जो भी प्रोसेस है पूरे प्रोसेस की आज की इस वीडियो में मैंने इन्फॉर्मेशन बताई है। उम्मीद है वीडियो आज की आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आज की आपको पसंद आई है तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कुछ भी आप पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। लाइसेंस रिलेटेड और भी वीडियो देखना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पे डाल दीजिएगा ड्राइविंग लाइसेंस। जैसे ही आप यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस डालोगे तो जितनी भी वीडियो हमने लाइसेंस रिलेटेड अपलोड किए सब दिख जाएगी, चाहे लर्निंग लाइसेंस हो, permanent DL, renewal, duplicate, address change, name change और भी बहुत सारी वीडियो आपको यहाँ पे दिख जाएगी। अगर आप स्टेटस देखना चाहते हो लाइसेंस का तो आप यहाँ पे DL स्टेटस डाल दीजिएगा, उसकी वीडियो अपलोड कर रखी है। और अगर आप VehicleRelated इंफॉर्मेशन देखना चाहते हो तो व्हीकल डाल दीजिएगा, vehicle transfer, vehicle HP terminate, vehicle duplicate RC, vehicle NOC, vehicle RC particular, vehicle चालान किस तरीके से चेक कर सकते हैं व्हीकल पे, और भी VehicleRelated काफ़ी वीडियो हमने अपलोड कर रखी है, इनको भी आप देख सकते हो। जुड़ना चाहते हो ऐसी जानकारी पाने के लिए इस चैनल से तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी दबा के ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। फायदा इसका ये होगा कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा उसकी जानकारी मिलेगी आपको सबसे पहले। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।